नमस्कार, Bhavana Times के इस मंच पे आज बात करेंगे ai. AI मतलब artificial intelligence. इस टेक्नोलॉजी का लास्ट कई सालों से हमारे जीवन में प्रवेश करती है और इससे आदमी को या जनसामान्य जीवन में इसका प्रयोग होने से आपको कुछ खास सुविधाएं मिलने चालू हुई है। इस ai की वजह से आपने देखा जाए तो अलग-अलग क्षेत्रों में इसने प्रवेश किया है, जैसे कि व्हीकल हो गया या आम जिंदगी में सॉफ्टवेयर हो गया या सोशल मीडिया हो गया। इसमें ai का इतना अच्छा उपयोग किया जा रहा है जिसके वजह से आदमी को इस, इसका उपयोग करके आगे की टेक्नोलॉजी आदमी को और करीब लाने की और उसका जीवन और सुधारने की कोशिश की जा रही है। अगर artificial intelligence और मशीन टूल का प्रयोग देखेंगे तो आज तक 100 बिलियन डॉलर का रेवेन्यू ये जमा कर पाए हैं। अगर देखा जाए तो ai और मशीन टूल्स इनका इतना नाटकीय उत्पादन हो रहा है जिसका उपयोग करके लाइफ में बहुत सारी सुविधाएं आपको मिल सकती है। ये ai टूल्स और ai का artificial intelligence का इतना बखूबी का इस्तेमाल किया जा रहा है, आप सोचेंगे कि इससे हमारे लाइफ में क्या असर होता है। जैसा अगर देखा जाए तो ये टेक्नोलॉजी आदमी को और ज़्यादा बेहतर रिजल्ट देने में सक्षम है। अगर इसका उपयोग देखा जाए तो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री है या vehicles है या डिजिटल मार्केटिंग है या सोशल मीडिया है, इसमें ज़्यादातर उपयोग किया जा रहा है। लेकिन आगे जाके नेक्स्ट सालों में आपको ये देखने को मिल सकता है कि इस टेक्नोलॉजी का उपयोग करके आदमी का जीवन और बेहतर होने जा रहा है। आज देखा जाए तो जर्मनी और कई प्रगत देशों ने टेक्नोलॉजी का उपयोग करके आदमी को इससे रिप्लेस किया है। जैसे रोबो आजकल काम कर रहे हैं, जैसे medical हो गया, medical प्रोडक्शन हो गया, इसमें से वो काम करना बहुत आसान हो गया है। और आदमी की तकनीक जैसे ai की तकनीक की वजह से बहुत अच्छा प्रोडक्शन मिलना चालू हो गया है। इसके बारे में और विस्तृत में जानकारी के लेंगे हम लोग। कौन से ट्रेंड आज काम कर रहे हैं, 2024 चल रहा है और 2025, दो सालों में का क्या ट्रेंड हमारे लाइफ में असर करेगा, इसके बारे में हम जानेंगे। इसके आगे हम लोग ये देखेंगे विस्तृत से कि ai और मशीन टूल का किस तरह से उपयोग किया जा रहा है। अगर देखा जाए तो ai और मशीन टूल्स में आगे जो लोग उत्पादनता करते हैं उनको सटीकता, एक्यूरेसी मतलब, और उसका उत्पादन अच्छी तरह से बढ़ाने के लिए कुछ रोबो का इस्तेमाल किया जा रहा है। इसमें क्या किया जा रहा है कि संशोधन करके डेटा का इस्तेमाल प्रॉपर तरीके से किया जा रहा है। जो डेटा का कलेक्शन करके उसे ai और machine learning से एक रोबो क्रिएट किया जा रहा है। वो रोबो की मदद से उत्पादकता में अचूकता, सरलता और प्रभावित करने के लिए और उसको बढ़ाने के लिए, उसका उत्पादन बढ़ाने के लिए इसका उपयोग किया जा रहा है। इस वजह से एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से उत्पादन क्षमता बढ़ाने का काम ये ai रोबो कर रहे हैं। वजह से अगर आप देखा जाए तो बहुत सारी उत्पादक कंपनी जो पहले एक ट्रेडिशनल तरीके से उत्पादन करती थी, आज उनकी मानसिकता बदल गई है। ai के आने की वजह से ai और मशीन टूल्स और डेटा, इन तीनों का कंबाइन करके उन्होंने कुछ रोबो डेवलप की है जिसका इस्तेमाल आज के उत्पादन में हो रहा है। जैसे कि व्हीकल डेवलपमेंट, जैसे कि और भी कई उत्पादक क्षमता करने वाले जो कारखाने हैं उनमें इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। एक महत्वपूर्ण और एक संशोधन किया है कि जैसा हमारा डेटा का लेन देन बढ़ते जा रहा है, जैसे डिजिटल में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, तो साइबर सिक्योरिटी का बहुत बड़ा सवाल आ गया है, क्योंकि साइबर अपराधी लोग हैं जो अलग अलग तकनीक ढूंढ रहे हैं। तो ai की वजह से साइबर सिक्योरिटी किस तरह से एडवांस की जाए, इसके बारे में संशोधन चल रहा है। तो इसका फ़ायदा ऐसा है कि लेन देन करना डिजिटल में आज की आवश्यकता हो गई है। कल का मानो ये है कि कल की टेक्नोलॉजी और कल का डेवलपमेंट देखा जाए तो हर बैंक या गवर्नमेंट ये चाहती है कि हर चीज़ डिजिटल में कन्वर्ट हो। जैसा डिजिटल करेंसी इंडियन गवर्नमेंट ने लॉन्च की है, पहले से भी डिजिटल करेंसी का काम चल रहा है मार्केट में। जैसे हम लोग देखा जाए तो क्रिप्टो करेंसी पहले से मार्केट में है दस साल से। अगर इसका अगर सही उपयोग देखा जाए तो लोगों को ये भय है कि साइबर सिक्योरिटी ना होने की वजह से हमारा पैसा या हमारी जो उत्पादन, हमारी जो मतलब फाइनेंस है वो कहीं डूब सकता है। इसके लिए ai का डेटा से कनेक्टिविटी करके ज़्यादा से ज़्यादा प्रभावी माध्यम ढूंढना जरूरी हो गया है। अगर आप देखा जाए तो ai में हम लोग अगर प्रॉपर उसका संशोधन कर सके और साइबर सिक्योरिटी को और एडवांस कर सके तो इससे फ़ायदा ये होगा कि जो लेन देन हमारा चल रहा है वो ज़्यादा सिक्योर होगा और उसकी वजह से हर कोई आदमी अपनी अपनी तरीके से वो डायरेक्टली उसका उपयोग कर सकेगा। आज देखा जाए तो यूपीए का यूपीआई का जो इस्तेमाल है वो बड़े पैमाने पे इंडियन गवर्नमेंट ने उसको बढ़ावा दिया है, लेकिन फिर भी आज लोग डर रहे हैं इस वजह से कि साइबर सिक्योरिटी का और अपराधियों का काम तालमेल नहीं खा रहा है। कहीं ना कहीं अपराधी ज़्यादा तकनीक की वजह से उनको हावी हो रहा है। तो इसको कम करने के लिए हमको ai का इस्तेमाल करना पड़ना बहुत ज़रूरी है, जिसकी वजह से हम लोग इस ai की मदद से सिक्योरिटी जो है साइबर सिक्योरिटी उसको बढ़ाएंगे। उसको हम लोग प्राथमिक स्तर पे ही हमको ये डेटा मिल जाएगा कि किस तरह से ये अपराधी हमारी तरफ बढ़ रहे हैं। तो इसकी एक रिपोर्ट बनेगी ai में, जिसका फ़ायदा हो कि हम लोग उसको उस तकनीक को इस्तेमाल करके इस सब परेशानी से दूर होंगे। और मेरे को ऐसा लगता है कि बहुत कम समय होगा कि जहाँ पे हमारे पास ये सशक्त टेक्नोलॉजी होगी कि जिसका जिसका इस्तेमाल करके हम लोग बहुत बेहतर रिजल्ट दे पाएंगे। ai का और एक इस्तेमाल दैनंदिन जीवन में हो रहा है, जैसे कि आप देखा जाए तो हर प्रोडक्ट का मार्केटिंग करना ज़रूरी है। तो पहले तो हम लोग इस्तेमाल करते थे, कहीं हम लोग न्यूज़पेपर में ऐड देते थे या कोई ट्रेडिशनल वे से हम लोग होर्डिंग लगाते थे, लेकिन ज़माना बदल चुका है। आज आ गया है सोशल का ज़माना, जहाँ पे आप लोग देखेंगे तो इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब जैसे माध्यम आ गए हैं, जिनसे हमको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचने का एक तरीका मालूम हो गया है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी परेशानी यही हो गई वापस, जब हम डिजिटल की ओर बढ़ते हैं तो हमको साइबर सिक्योरिटी का धोखा होता है। तो उसको हमको उसमें से बाहर आने के लिए सबसे बेहतर तरीका क्या है कि हमको ai का इस्तेमाल करना ज़रूरी है। इस ai की वजह से हम लोग जो आजकल डेटा है उसको बहुत ज़्यादा बेटर तरीके से एनालाइज कर सकते हैं, उसको इस्तेमाल करने के लिए बहुत बेटर तरीका हम लोग डेवलप कर सकते हैं।
और देखा जाए तो आपको एक और बात बता दें कि और एक क्षेत्र है जिस पे ai का बहुत बड़ा उपयोग हो सकता है या कर रहे हैं लोग, आज की तकनीक की इस प्रकार की उपयोगिता उसमें आ रही है। अगर देखा जाए तो medical एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पे इसका इस्तेमाल बहुत ज़रूरी हो गया है। अगर देखा जाए तो लास्ट चार, पाँच और छः सालों में आपने देखा होगा कि बहुत सारी medical इक्विपमेंट जो ai बेस्ड है, जिससे डेटा लेना, एनालाइज करना और उसको इस्तेमाल करना बहुत ही आसान हो गया है। अगर देखा जाए तो कोविड के समय में बहुत ही इसका प्रभावी इस्तेमाल हो चुका है। डेटा कलेक्शन करना, उसे एनालाइज करना या कोरोना वायरस से जुड़ी कोई भी समस्या हो उसके लिए तकनीक ढूंढना इस ai की वजह से पॉसिबल हो सका है। ai की वजह से हम लोग डेटा, ai और मशीन इन तीनों का संगम करके बहुत अच्छी इसको सेवाएं दे सकते हैं। अगर कोरोना के समय में देखा जाए तो उसको एनालाइज करना बहुत ही मुश्किल हो गया था। तो ai की तकनीक की वजह से ऐसे इक्विपमेंट निकल चुके हैं कि जिसका इस्तेमाल करके आने वाले समय में कोरोना जैसी कोई भी बड़ी घातक बीमारी होगी तो उसको लिए हमको अगर उसका कोई मतलब ढूंढना है, उसको चेक करना है, तो उसके लिए ऐसा इक्विपमेंट निकलेंगे कि जिसकी वजह से जिसका इस्तेमाल करके हम लोग आसानी से उस बीमारी का सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, उसको एनालाइज कर सकते हैं। इसके लिए हमको जो ये जो तकनीक है इसमें ai का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी हो गया है। इस ai के इस्तेमाल की वजह से हम लोगों ने कुछ डाटा एनालाइज किया है, उसे कलेक्ट किया है और उसका इस्तेमाल करके उसके ऊपर वैक्सीन भी निकाली है। तो आने वाले समय में ऐसी बहुत सारी बीमारियां चल रही हैं जिसके ऊपर संशोधन चल रहा है कि जिसका इस्तेमाल ai और machine learning के साथ होके उससे कुछ इक्विपमेंट डेवलप की जाए जिसकी वजह से आगे जाके उसको बहुत अच्छा बहुत अच्छा इस्तेमाल हो सकता है। आपको और एक बात बताएं, इसमें क्या है कि जब कोई स्टाफ medical में सपोर्ट करता है डॉक्टर को या बीमारियों को, बीमार आदमी को लिए, तो उसके लिए हम लोग एक रोबो का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसकी वजह से कोई घातक बीमारी होगी किसी बीमार को तो उसको अगर सेवा देना है तो वहाँ पे हम लोग इस रोबो का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो रोबो ai से संचालित रहेंगे और जिससे हमको कंट्रोल करके उस बीमार आदमी को प्रॉपर सेवाएं दे सकते हैं। उसके लिए कोई भी स्टाफ इफेक्ट नहीं हो सकता है। तो ये जो तकनीक है इसका इस्तेमाल बहुत कारगर तरीके से होगा और इसका इस्तेमाल करके कोई भी medical में सर्विस देना आसान हो जाएगा। धन्यवाद।